Hello friends, welcome back in my YouTube channel. और इस वीडियो में मैं एक साइन अप पेज क्रिएट करने वाले हैं। तो साइन अप पेज का जो डेमो है कुछ इस टाइप का आपको दिखेगा। यहाँ पे साइन अप लिखा रहेगा, यूज़र नेम, ईमेल, पासवर्ड और रीटाइप। यहाँ पे कोई भी पासवर्ड यहाँ पे टाइप कर सकते हैं। तो ये हमारा एच टी एम एल और सी एस एस की हेल्प से यहाँ से हम साइन अप पेज क्रिएट करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे हमारा सोर्स कोड है, इसका कोड हम आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर देंगे, वहाँ से आप देख के इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो पहले आपको क्या करना है, न्यू पे जाना है, यहाँ से फोल्डर क्रिएट कर लेना है और या इसका नेम आप जो चाहे नेम यहाँ से दे सकते हैं। इंटर कर देंगे, इसको ओके कर ओके कर देंगे। और इसमें दो पेज की ज़रूरत पड़ती है, सी एस एस की फ़ाइल और एच टी एम एल की फ़ाइल की यहाँ पे ज़रूरत होती है। तो यहाँ पे हम यहाँ पे लिख देते हैं, हमारे पास ये सोर्स कोड है, ठीक है, इसे हम कॉपी कर लेते हैं। कॉपी करने के बाद साइन अप पेज में हम आएंगे और यहाँ से इसको पेस्ट कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने पेस्ट कर दिया। तो यहाँ पे एक सी एस एस की फ़ाइल है, एच टी एम एल की फ़ाइल्स है और दो इमेजेज यहाँ पे हमें ज़रूरत पड़ेगी। तो इमेजेस को आप ओपन करके देख सकते हैं। एक इमेजेज हमारी ये हो गई और दूसरी इमेज है हमारी image one dot P N G. तो ये हमारी दूसरी इमेजेज है, बैकग्राउंड इमेजेस का मैंने लिया। फिर हमारा index dot H T M L इसे भी ओपन कर लेते हैं और दूसरी फाइल है हमारी style dot C S S. तो दो फाइल यहाँ से मैंने ओपन कर लिया। यहाँ पे हमारी ये फाइल है एच टी एम एल। तो यहाँ पे आपको देख लेते हैं index dot H T M L में इतनी सारी हमारी फाइल्स अवेलेबल हैं। सबसे पहले एच टी एम एल यहाँ पे लेते हैं, फिर डिव क्लास लेते हैं। लेने के बाद यहाँ पे आपको एक इनपुट टाइप टेक्स्ट ले लेना है, यूज़र नेम, ईमेल, पासवर्ड के लिए जो यहाँ पे दिख रहा है यूज़र नेम, ईमेल, पासवर्ड और रीटाइप पासवर्ड यानी डबल पासवर्ड यहाँ पे लेना है। लेने के बाद यहाँ पे एक डिव क्लास ले लेते हैं जिसका नेम होगा राइट बॉक्स। तो यहाँ पे हमने एक कोडिंग कर लिया है और इसके बाद से यहाँ पे आपको बटन देना है सोशल, फेसबुक का, ट्विटर का और गूगल का, जो यहाँ पे कुछ इस टाइप का दिख रहा है। दूसरे साइड में और यहाँ पे फेसबुक, ट्विटर और गूगल का, ठीक है, इतना पेज दिख गया। और इसके बाद से इसे हम रन करा के देखते हैं। तो यहाँ पे जो हमारा index dot H T M L का पेज होगा वो यहाँ से एच टी एम एल के पेज में यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा। कंप्लीट होने के बाद इसमें हम सी एस एस अप्लाई करते हैं, जो कि डेकोरेटेड में यूज होता है और काफ़ी ज़्यादा डेकोरेटिव आपको जो पेज होगा वो दिखेगा। तो यहाँ से style dot C S S से मैंने सेव किया था। बॉडी के अंदर आएंगे, बॉडी के अंदर जितना भी यहाँ पे इमेजेस मैंने दिया, image one dot P N G, कोई और इमेज लगाना चाहते हैं तो इमेज यहाँ से लगा सकते हैं।
और इसके बाद से लॉगिन बॉक्स के अंदर जो भी डिजाइनिंग करनी है वो सब कर लेना है। यहाँ पे भी कर देंगे डिजाइनिंग, एच वन टैग है उसके अंदर भी यहाँ से पूरी डिजाइनिंग कर लेंगे, कंप्लीट कर लेंगे। यहाँ से आप इसे बारी बारी से देख सकते हैं। और कहीं भी समझने में प्रॉब्लम आती है तो इस वीडियो को आप दोबारा से देख सकते हैं। ठीक है, तो हमारी CSS की फ़ाइल जो है वो कंप्लीट हो गई है। इसके बाद अब हम इसको रन करा के देखेंगे। तो आपको रन कैसे कराना है आपको यहाँ से बता देते हैं हम। ये मैंने यहाँ पे बनाया था, इसे आपको ओपन कर लेना है और यहाँ पे इसके पाथ को कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद यहाँ पे index dot H T M L है, इसको वही हम रन कराते हैं। तो मैंने दूसरा टैब ओपन किया, पेस्ट किया, यहाँ से लिख दिया index dot H T M L, enter कर देंगे। तो देखिए यहाँ पे जो पेज है ओपन होके आ गया और बहुत ही अच्छे से दिख रहा है। तो इस तरह से यहाँ पे साइन अप पेज और साइन इन पेज यहाँ से क्रिएट कर लेंगे। Hope you guys you like this video, so please like and subscribe my YouTube channel. Thanks for watching.